Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. I am Kanwal. तो अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि ये जो Statue Of Equality है ये न्यूज़ में है। उसके पीछे दो कारण है कि अभी इसके इनॉग्रेशन होने जा रही है in order to commemorate the 1000 birth anniversary of Sri Ramanujacharya, और उसके अलावा जिस कंपनी को यह प्रोजेक्ट मिला था इस पूरे स्टैचू के प्रोजेक्ट को बनाने के लिए, वो एक चाइनीज़ कंपनी है। और आज के टाइम में जैसे हम मेड इन इंडिया को प्रमोट करते जा रहे हैं तो उस पूरे सिनेरियो में ये थोड़ी बात खटकती है। पर आपके UPSC पर्सपेक्टिव से जो जो चीज़ें ज़रूरी हैं वो हम देखते हैं। ये जो स्टैचू है माना जा रहा है कि ये दुनिया का सेकेंड लार्जेस्ट स्टैचू है अगर हम सिटिंग पोजीशन की बात करें तो। आपका ये होमवर्क भी है कि आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि दुनिया का लार्जेस्ट स्टैचू कौन सा है अगर हम सिटिंग पोजीशन की बात करते हैं। प्लीज़ उसको सर्च करिए और यहाँ पर कमेंट सेक्शन में बताइए, उससे आपका एक टीम बिल्डिंग एक्टिविटी भी होगी। अगर इस स्टैचू की बात करते हैं तो ये रामानुजाचार्य जी के बारे में है जो कि इलेवेंथ सेंचुरी फिलोसफर, सेंट या फिर रिफॉर्मर हम कह सकते हैं। And this statue is made from the पंचलोहा, मतलब कि पांच एलिमेंट्स को ज्वाइन करके, कौन कौन से, gold, silver, copper, brass and zinc, उनको इकट्ठा करके इस स्टैचू को बनाया गया है। अगर हम इन रामानुजाचार्य जी के बारे में बात करते हैं तो आपने इनका नाम विशिष्ट अद्वैता और श्री वैष्णविज्म जो फिलॉसफी है उसके साथ जुड़ा हुआ पढ़ा होगा। और जब भी आप फिलॉसफीज के बारे में पढ़ते हैं उसमें इनका नाम बहुत आदर सत्कार से लिया जाता है, क्योंकि इन्होंने काफ़ी हद तक भक्ति मूवमेंट को भी प्रमोट किया। और जितने भी बड़े बड़े थिंकर्स थे जैसे कि रामदास जी, त्यागराज और मीराबाई की अगर हम बात करें, उन्होंने इनसे इंस्पायर होकर अपनी राइटिंग्स को लिखा है। अगर हम इस फिलॉसफी की बात करें जो कि है श्री वैष्णविज्म, अगर हम इसकी जेनरिक डेफिनेशन की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है कि वेदास के जितने भी पार्ट्स हैं जब हम उसको स्टडी करते हैं, उसके ऊपर कमेंट्री करते हैं, उसको नाम दे दिया जाता है श्री वैष्णविज्म। अगर बस आप इतना ही याद रख लेंगे, it will do for you. उसके अलावा इनका एनवायरनमेंट के साथ भी काफ़ी ज़्यादा प्यार था और अपने टाइम के अंदर इन्होंने एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा लिखा, उसको प्रमोट किया। And he appealed for the protection of nature and its resources like air, water and soil. उस टाइम के अंदर जहाँ पर पोल्यूशन नाम की कोई चीज़ भी नहीं हुआ करती थी, तो अपने टाइम के बहुत बड़ी ये विजनरी थी। उसके अलावा अगर हम इनके राइटिंग्स के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली इन्होंने सारी कमेंट्रीज की हुई हैं वेदास के ऊपर, और जितनी भी कमेंट्रीज हैं basically there are 9 works, 9 scriptures and they are known by the name of Navratnas and compose numerous commentaries on the Vedic scriptures. एक तो आप ये नवरत्न्स याद रखने रखेंगे, और दो जो फेमस कमेंट्रीज है, सबसे पहले तो है वेदांता सूत्रास के ऊपर इनकी कमेंट्री जो कि है श्री भाष्य और the true commentary, and the second one is जो कि भगवत गीता के ऊपर है जिसका नाम है गीता भाष्य। और ये जितने भी इनके राइटिंग्स हैं they all are in Sanskrit. Please इस फैक्ट को आप ध्यान में रखिएगा।
उसके बाद जो बेसिकली जो चीफ फिलॉसफी है, प्रॉपर फिलॉसफी है, जिसके लिए इनका नाम बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ, वो है विशिष्ट अद्वैता। इनके जो गुरु थे, ये दोनों जो पहले फिलॉसफी हुआ करती थी अद्वैता, जिसका मतलब है कि ब्रह्मा एक है और बाकी दुनिया में जितनी भी लिविंग चीज़ें हैं वो एक इल्यूजन है, वो एक दिखावा है, उस फिलॉसफी के ऊपर ये काम करते थे। पर with the time Shri Ramanujacharya ji का अपने गुरु के साथ थोड़ा विवाद हो गया और ये उनसे अलग हो गए और उन्होंने एक नई फिलॉसफी बनाई जिसका नाम है विशिष्ट अद्वैता। इसमें ये कहते हैं कि नो डाउट ब्रह्मा एक ही है, पर उसके आगे बहुत सारे डिवीजन्स हुई पड़ी हैं, बहुत सारे फॉर्म्स हैं। जैसे कि हम इंसान या कोई जानवर है, उनके अंदर जो सोल है वो भी ब्रह्मा ही है और वो उसका मिनिस्क्यूल पार्ट है। मतलब कि अगर हम मान लें कि ये ब्रह्मा उस ट्री है, एक ट्री को हम मान लें तो ये ट्री के जो रूट्स हैं वो ब्रह्मा है और ये रूट्स आगे बड़े होके फ्लावर्स बनेंगे, आगे टहनियाँ बनेंगी। तो ये सारा एक जो पेड़ है वो क्वालिफाइड ड्यूलिज्म की हम बात कर रहे हैं। मतलब कि एक ही चीज़ के बहुत सारे रूप हो सकते हैं, क्योंकि जब हम पेड़ लगाते हैं वो एक छोटा सा बीज होता है, उस बीज को हम ब्रह्मा कह रहे हैं जो कि बड़ा होकर एक बहुत बड़ा पेड़ बन जाएगा, वो है विशिष्ट अद्वैता। बस यही पूरा कंसेप्ट है। अगर आपको समझ आ गया तो आप चाहे इस पूरे कंसेप्ट चीज़ को पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है, फिर भी आपके लिए मैं एक बार रीड आउट कर सकता हूँ that it is non dualism, कि सारी दुनिया सिर्फ एक ही है, ऑफ द क्वालिफाइड होल, मतलब कि बीज के ही आगे पूरी दुनिया बनी हुई है, in which Brahma alone is seen as the supreme reality but is characterized by multiplicity, जो अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया। उसके अलावा हम बात कर सकते हैं कि इस स्टैचू को Statue of Equality क्यों कहा जा रहा है, तो इसके पीछे कारण ये है कि इन्होंने अपने सारी जीवन में, सारे जीवन काल में इसी के लिए काम किया कि किस तरह से हम जो दबे कुचले लोग हैं, जो सोसाइटी के वजह से, जैसे चार हमारे पास वर्णा सिस्टम है, तो जो नीचे लोग रह गए हैं कि, कि एक तरह से जैसे शूद्रास की अगर हम बात करें जिनको आउटकास्ट कर दिया गया है, कैसे उनको मेन स्ट्रीम लाइफस्टाइल के अंदर ले लेके आए हम। तो जैसे टेम्पल्स में पहले टाइम के पहले के टाइम के अंदर एंट्री नहीं हुआ करती थी, तो टेम्पल्स के डोर्स इन्होंने खुलवाए थे उन्हीं सभी लोगों के लिए जिनको पहले प्रोहिबिट किया गया था। So he was an advocate of social equality among all the section of the people centuries ago, जहां पर उस टाइम के अंदर जब कोई भी बात नहीं कर रहा था इनके लिए, and he encourage temples to open their doors to everyone. और जो हमारा कंसेप्ट है वासुदेव कुटुंबकम, उसके लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया, इसीलिए इनको बहुत बड़ा एडवोकेट माना जाता है सोशल इक्वालिटी का। उसके बाद हम बात करेंगे श्री वैष्णव संप्रदाय के बारे में, जहां पर ये कहते हैं कि भगवान को पाने का जो सच्चा या सही तरीका है, it is through devotion to God. बस ये एक फैक्ट आप रट लेना, याद रख लेना कि इनके नाम के साथ वैष्णव संप्रदाय जुड़ा हुआ है, जहां पर ये बात करते हैं कि भगवान को पाने का तरीका है डिवोशन टू गॉड। जो मैंने आपको पहले बात बताई कि भक्ति मूवमेंट भी इसी चीज़ की बात करता है, तो ये दोनों सेम कंसेप्ट के ऊपर है।
तो यही सारी बातें थी जो आपको इनके बारे में पता होनी चाहिए, जो आपको UPSC में पूछा जा सकता है। इससे बाहर हार्डली कोई फैक्ट है जो आप कवर कर सकते हैं। उसके अलावा अगर जितनी भी आपकी फिलोसफीज़ हैं, जैसे कि द्वैता, अद्वैता, विशिष्ट अद्वैता, या फिर संख्या स्कूल, योगा स्कूल, न्याय स्कूल, उत्तर मीमांसा, पूर्व मीमांसा, जितनी भी ऑर्थोडॉक्स फिलोसफीज़ हैं वो पहले ही कवर कर दी हैं मैंने। अगर आप देखना चाहते हैं तो Sleepy Classes के यूट्यूब चैनल पे अगर आप जाएंगे वहाँ पर पूरी ऑर्थोडॉक्स प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उसको जाके देख सकते हैं। तो this was all for today. और जो आपका होमवर्क है कि दुनिया का सबसे बड़ा सिटिंग स्टैचू कौन सा है, प्लीज़ उसको कमेंट सेक्शन में लिखिए। This was all for today, thank you so much.